नमस्कार, Nirala Construction में आपका बहुत बहुत स्वागत और मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर prabhat Kumar Singh। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक बंद रहे kitchen का design दिखाना चाहता हूं और उसके साथ साथ ये भी बताने का कोशिश करूंगा कि कैसे आप लोग kitchen बनाने के दौरान कुछ गलतियां कर देते हैं जिसका खमियाजा आपको आने वाले साल में भुगतना पड़ता है। सारी चीज़ मैं आपको बताऊंगा। आपको बस इतना करना है कि इस वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो डेली एक नया वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना है। चलिए दोस्तों चलते हैं kitchen के अंदर, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं इस kitchen का साइज़। ये जो bnta huwa kitchen आप देख रहे हैं उसका साइज़ आठ फीट बाई छः फीट मतलब अड़तालीस स्क्वायर फीट का रखा गया है। और kitchen में जाने के लिए जो दरवाज़ा का साइज छोड़ा गया है वो है ढाई फीट बाई सात फीट। तो आप भी अगर kitchen बनाते हैं तो ये साइज़ दोस्तों आपके लिए परफेक्ट होता है, आपको इससे बड़ा ज़्यादा दरवाज़ा छोड़ने का ज़रूरत नहीं होता है। चलिए चलते हैं kitchen के अंदर और जानते हैं कि किस तरीक़ा से इसे बनाया जा रहा है। वैसे दोस्तों जब भी, भी kitchen का बात आते हैं तो हमारे जहन में ये दोस्तों आपको kitchen platform का जो नक्शा रहता है वो आपके दिमाग में पहले आ जाता है, क्योंकि दोस्तों kitchen का जो और ये platform का रिश्ता है वो दोस्तों अनोखा है, इसके बिना kitchen अधूरा है। तो देख लीजिए यहाँ पे किस तरीक़ा से बनाया जा रहा है, पहले उसके बारे में जानेंगे और उसके बाद में जानेंगे कि कहाँ पे यहाँ पे गलतियाँ किया जा रहा है, किस तरीक़ा से आपको यहाँ पे सुधार करना चाहिए। तो चलिए सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं इस बंद रहे kitchen के स्लैब के बारे में। तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे जो आपको L shape का स्लैब नज़र आ रहा है, इसका चौड़ाई का बात किया जाए तो इसका चौड़ाई दोस्तों बीस इंची रखा गया है। लेकिन अगर आपके पास प्रयुक्त मात्रा पर जगह है तो आप इसकी चौड़ाई कम से कम दोस्तों चौबीस इंची मतलब दो फीट ज़रूर रखें, क्योंकि आप देख रहे होंगे कि आजकल जो मॉडर्न ज़माना वाला चूल्हा आ रहा है उसमें आपको चार बर्नर देखने को मिलते हैं और उसका चौड़ाई भी जो पहले वाला चूल्हा है उससे ज़्यादा है। तो हो सके आने वाले दिन में उसे और भी मॉडिफाई किया जाए और नया नया दोस्तों आपको वैरायटी देखने को मिले, इसलिए आप भविष्य को देख कर चले और इसका चौड़ाई कम से कम चार इंची से बढ़ा के मतलब दो फीट का ज़रूर रखें। और उसके साथ बात किया जाए इस स्लैब का थिकनेस का, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ढाई इंची मोटा आपको ढलाई मिलता है, जो कि दोस्तों ठीक है, ढाई से तीन इंची आपको इसका ढलाई रखना होता है। अगर आप इसके ऊपर मार्बल या फिर ग्रेनाइट लगाते हैं तो आपको एक इंची के आसपास में और बढ़ जाता है, तो मतलब आपको तीन, तीन से चार इंची के आसपास में आप दोस्तों आपको ये आसानी के साथ मिल जाता है दोस्तों, जब आप कंप्लीट से करते हैं। साइड में आपको यहाँ पे एक कोर भी दिया जाता है। तो दोस्तों अगर आप इसका चौड़ाई ज़्यादा रखते हैं तो वो कोर आपका जो है वो अच्छा नहीं लगता है, देखने में अच्छा नहीं लगता है। चलिए देखते हैं और तो यहाँ पे देखेंगे L shape का kitchen में आपको एक मिल जाता है दोस्तों sink के लिए जगह छोड़ा हुआ। यहाँ पर देखेंगे लगभग डेढ़ फीट बाई एक फीट का यहाँ पे sink के लिए जगह छोड़ा गया है। और यहाँ पे देखेंगे तो एक आपको विंडो में मिलता है जिसका साइज तीन फीट बाई ढाई फीट का लगभग रखा गया है। ऊपर में आप देखेंगे तो एडजस्ट फैन के लिए जगह वगैरह नहीं छोड़ा गया है। इतना तो हो गया बात। अब बात कर लेते हैं कि दोस्तों हम लोगों ने जो स्लैब देखा था उसका हाइट कितना था। तो आपको बेसमेंट लेवल से इसका हाइट ढाई फीट से लेकर के तीन फीट तक रखना होता है। अगर आप ढाई फीट से कम इसका हाइट रखेंगे तो जो आपके घर में गैस सिलेंडर वाला जो देखते होंगे, जो चूल्हा वाला जो सिलेंडर रहता है, उसका हाइट दोस्तों ढाई फीट के आसपास में रहता है। तो अगर आप ढाई फीट से इसका हाइट कम देते हैं तो आपको फिर सिलेंडर रखने में भी दिक्कत हो सकता है, इसलिए आप ढाई फीट रखें कम से कम, और मैक्सिमम की बात किया जाए तो तीन फीट, क्योंकि आमतौर पे तो हम देखते हैं जो हमारे घर के महिलाएँ होते हैं उनका जो हाइट रहता है दोस्तों वो हल्का पुरुष के मुकाबले कम रहता है। तो उनके लिए जो परफेक्ट हाइट माना गया है स्लैब का वो दोस्तों तीन फीट माना गया, ढाई फीट से तीन फीट। तो अगर आप किचन में हैं तो ढाई फीट से तीन फीट के आसपास में इसका हाइट ज़रूर दे, इससे ना कम रखे ना ज़्यादा रखे। अब बात किया जाए गलती का कि यहाँ पे कहाँ गलती हो रहा है, तो आप देख रहे होंगे कि इसका जो विंडो रखा गया है वो पूरब दिशा की तरफ रखा गया है, वास्तु के अनुसार भी सही है। लेकिन दोस्तों आप यहाँ पे जो देख रहे हैं ये sink लगाया गया है, बिल्कुल ही गलत जगह है। और ये दोस्तों आमतौर पे बहुत ज़्यादा लोग गलती करते हैं क्योंकि उसमें आप ध्यान नहीं देते, जहाँ पे मिस्त्री को लगता है वहाँ पे छोड़ के वो चला जाता है। लेकिन बिल्कुल भी आपको ऐसा नहीं करना है, आपको सोच लेना है। देखिए सबसे पहले आप तो यहाँ पे जहाँ पे खिड़की रहता है उसी के आसपास में दोस्तों आप अपना बर्नर रखते हैं, मतलब चूल्हा रखते हैं, और उसी के बगल में आप यहाँ पे दोस्तों लगा दिए हैं sink. तो दोस्तों चूल्हा रखने में आपको छोटा जगह है, यहाँ पे आपको दिक्कत हो सकता है, तो आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। जहाँ पे आपका विंडो है उसके अगल बगल में आपको sink नहीं लगाना चाहिए। अगर साइड में जगह है तो आपको ज़रूर है कि आपको इधर लगा लेना था, जैसा कि आप इस विंडो इस किचन में देख रहे हैं। वहाँ पे दोस्तों थोड़ा सा जगह है, और ज़्यादातर जो औरतें हैं हमारे घर की वो भी दोस्तों जो खाना बनाना पसंद करती है तो किचन का जो खिड़की होता है वहीं पे चूल्हा रहता है, तो उनको दोस्तों कंफर्टेबल फील ज़्यादा होता है। इसलिए आप ये जो आप विंडो देख रहे हैं उसके बगल में आप बिल्कुल भी ये sink नहीं छोड़े, ये जगह की बर्बादी है। यहाँ पे आप यहाँ पे sink लगा सकते थे और कुछ जगह चाहते आप तो यहाँ पे भी दोस्तों छोड़ सकते थे। यहाँ पे आप आसानी के साथ लगभग ढाई फीट के आसपास में छोड़ देते तो आपको यहाँ पे फ्रिज के लिए भी जगह आसानी के साथ बन जाता, आप देख पा रहे होंगे। तो इस तरीक़ा से दोस्तों यहाँ पे किचन का काम किया जा रहा है। देख लीजिए एक बार फिर से मैं आपको 360 व्यू दिखा देता हूँ, जिससे आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आए। वैसे दोस्तों आने का तो यहाँ पे बारिश भी आ रही है, लेकिन दोस्तों मैं वीडियो पूरा करके ही जाऊँगा। आप देख सकते हैं बारिश आना दोस्तों अभी शुरू हो चुका है।
तो देख लीजिए इस टाइप से है। अगर आप चाहें तो दोस्तों इस पर छज्जा भी आसानी के साथ लगा सकते हैं ऊपर में लिंटर लेवल पे, जिससे आपका जो सामान है किचन से रिलेटेड उसको दोस्तों रखा जा सके। और अगर आप यहाँ पे छज्जा लगाते हैं, एक और इस टाइप का स्लैब ढलवाते हैं, तो आपको लिंटर लेवल से नीचे बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों नीचे करते हैं तो फिर आपको बंधा बंधा सा महसूस होने लगता है। इसलिए ऊपर रहेगा तो आपको किस कोई भी किसी भी तरह का डिस्टर्ब भी नहीं होगा और आपका जो सामान स्टोर करने का जगह है वो भी दोस्तों आपको मिल जाता है। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आप ही लोग के हेल्प के लिए डेली बेसिस पे वीडियो बनाते रहता हूँ। मिलते हैं अगले इंफॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक ले दीजिए प्रभात कुमार सिंह को इजाज़त। नमस्कार।